हलो पेरेंट्स एक्जाम स्ट्रेस परिक्षा के तनाव को भगाने के बैस्ट उपाए मेरी बेटी के 10th के बोर्ड एक्जाम साने वाले थे अचानक वैं बिल्कुल उदास होकर मेरे पास आकर बैठी उसने बताया कि उसे रिजल्ट की चिंता हो रही है मुझे लगा कि मेरी ब स्ट्रेस होना या बोर्ड एक्जाम स्ट्रेस होना बहुत ही सभाविक है पेरेंट्स बच्चों के परिक्षा के तनाव को दूर करने के लिए आपको इन तरीकों को अपनाना चाहिए मैंने भी यह सब अपनाए थे और मेरी बेटी के 95% मार्ग साए और बहुत खुशी खु लेने की कोई आवशक्ता नहीं है तुम सब कुछ बहुत अच्छा करोगी उसके चहरे पर चमक आ गई उसका आत्विश्वास बढ़ गया था पेरेंट्स आप भी बच्चे से प्यार से बात करें न डाटे न मारे इससे बच्चे की टेंशन बढ़ेगी नमबर टू माक्स का प्रेशर मैंने बेटी से कहा कि मुझे तुम्हारी माक्स का कोई भी प्रेशर नहीं है तुम भी बिना रिजल्ट की चिंता किये तैयारी करो अब उसकी आँखों में तेज चमक आ गई थी पेरेंट्स आप भी बच्चों पर माक्स का दबाव ना पाएंगे नमबर थ्री कमपेरिजन तुलना ना करें मेरी बेटी ने बताया कि उसकी एक सहिली ने पाँच बार कोर्स को रिवाइज किया है वह सिर्फ दो बार कर पाई है इसलिए उसे एक्जाम की टेंशन हो रही है मैंने उसे समझाया कि हो सकता है तुम्हारी सहिली को ज करने दें नमबर फोर प्लैनिंग बेटी के साथ बैट कर पूरे स्लेबस की रिवीजन की प्लैनिंग की दे वाइस तारीखें लिखकर प्लैनिंग तो बेटी ही कर रही थी मैं तो सिर्फ देख रही थी पेरेंट्स बोर्ड एक्जाम स्ट्रेस बस्टर टेप्स यही है कि आ बच्चे के साथ पूरे टाइम बने रहें उनकी प्लानिंग का हिस्ता बने नमबर फाइव फिजिकल एक्टिविटी मैंने और मेरी बेटी ने डिसाइड किया कि हम दौनों रोज एक घंडा बेडमिंटन खेलेंगे पेरेंट्स फिजिकल एक्टिविटी करने से बच्चे के अंदर ओज़ा भर जाती है हैपी हार्मोन रिलीज होते हैं परिक्षा का तनाव कम होता है ब्रेन तेजी से काम करने लगता है और मेमरी पावर भी बढ़ जाती है एक्जाम के दिनों में कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी बच्चों को जरूर करनी चाहिए जैसे साइ हमारी साइट www.maaonduty.com को google सर्च करें हमने और भी अच्छे अच्छे उपाए अपनी साइट पर लिखे हैं जिने करने से बच्चों का स्ट्रेस बिलकुल कम हो जाएगा और वे खुशी-खुशी स्ट्रेस फ्री अपने पेपर दे पाएंगे अल दे बेस्ट हैपी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है